क्या आपको बाथरूम में आधा आधा घंटा बैठना पड़ता है लेकिन फिर भी आपका पेट ठीक तरीके से साफ नहीं हो पाता है? अगर हाँ, तो आज का ये वीडियो दोस्तों आप ही के लिए है। पेट खुलकर साफ ना होना एक ऐसी प्रॉब्लम है जिससे दुनिया भर में करोड़ों लोग पीड़ित हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ तीन ऐसी आयुर्वेदिक होम रेमेडीज़ शेयर करने वाला हूं जो आपकी आंतों में जमा पुरानी से पुरानी गंदगी को निकाल के बिल्कुल साफ कर देंगी। आपके आंतों में जमा जो टॉक्सिन्स होते हैं उनको बॉडी से बाहर निकाल देंगी और इसके साथ साथ आपको स्वस्थ और निरोगी जीवन की बुनियाद रखने में मदद करेंगी। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन सभी आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों के बारे में पूरी डिटेल से। अगर सुबह सुबह हमारा पेट सही ढंग से साफ ना हो तो आपने अक्सर देखा होगा कि पूरा दिन हम सुस्त रहते हैं और चिड़चिड़ा सा महसूस करते हैं और किसी काम को करने में भी हमारा मन नहीं लगता है, ना ही भूख सही से लगती है। वहीं अगर पेट एक बार में खुलकर सुबह सुबह साफ हो जाए तो पूरा दिन हम फ्रेश फील करते हैं और एनर्जेटिक फील करते हैं। नेचर ने दोस्तों हमारी आंतों को कुछ इस तरीके से डिज़ाइन किया है कि जो कुछ भी हम आज खाएं वो कल सुबह तक पूरा का पूरा हमारी आंतों से बाहर निकल जाना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो हमारी बॉडी का पूरा सिस्टम सही ढंग से काम करता रहेगा। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि ऐसा एक्चुअल में हो नहीं पाता है। हमारी खाने पीने की आदतें इतनी ज़्यादा ख़राब हो चुकी हैं कि हमारे खाने का बचा हुआ वेस्ट पार्ट कभी भी बॉडी से बाहर टाइम से निकल ही नहीं पाता है। और यही वजह है कि धीरे धीरे ये गंदगी हमारी आंतों के अंदर चिपकती चली जाती है और सड़ती रहती है, जिससे आंतों के अंदर ख़तरनाक बैक्टीरियाज पैदा होते हैं, जहरीले टॉक्सिन्स पैदा होते हैं, जो कि धीरे धीरे पूरी बॉडी में फैलने लगते हैं और तरह तरह की बीमारियां पैदा करते हैं। रिसर्च बताती है कि पेट सही से साफ़ ना होने की वजह से क्रॉनिक constipation हो सकता है, पाइल्स हो सकती है, फिशर हो सकता है, हेडेक की प्रॉब्लम रह सकती है, इंडाइजेशन हो सकता है, एसिडिटी हो सकती है और कई बार स्किन प्रॉब्लम्स जैसे कि एलर्जी, एक्ने, फोड़े फुंसी, इस तरह की दूसरी प्रॉब्लम्स आपके अंदर पैदा होने लगती हैं। और इसीलिए अपने पेट की और आंतों की पूरी सफाई करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपके साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात करना चाहता हूं और वो बात यह है कि हम अपनी वीडियोस को, इनफैक्ट सभी वीडियोस को बहुत ही ज़्यादा रिसर्च करने के बाद बनाते हैं और इन वीडियोस का सीधा सीधा ताल्लुक आपकी सेहत से होता है, आपकी हेल्थ से होता है। इसलिए बात को सही ढंग से समझने के लिए आपको हमेशा पूरी वीडियोस देखनी चाहिए। अक्सर लोग मैंने देखा है कि वीडियोस को आगे बढ़ा बढ़ा कर देखते हैं या फिर पूरा नहीं देखते हैं, जिसकी वजह से उनको आधी बात समझ में आती है और आधी बात समझ में नहीं आ पाती है, जो कि एक्चुअल में आपकी सेहत के लिए हानिकारक हो सकता है। इसलिए सभी वीडियोस को पूरा एंड तक ज़रूर देखा कीजिए और फिर भी अगर आपको कोई ऐसी बात है जो समझ में नहीं आ रही है तो नीचे कमेंट करके आप मुझसे अपना सवाल पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करता हूं आप सभी के कमेंट्स को पढ़ने का और जहां तक हो सके उनका रिप्लाई करने का।
साथ ही अगर आपको वीडियोस हमारी पसंद आए तो उनको लाइक भी ज़रूर कर दिया कीजिए, क्योंकि आपके लाइक्स से ही हमें पता लगता है कि आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं। और हाँ, अब हमारा Healthy Hamesha चैनल इंग्लिश में भी अवेलेबल है, तो अगर आप हमारी वीडियोस को इंग्लिश में देखना चाहते हैं तो हमारे नए चैनल Healthy Hamesha एक्स को भी आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। शुरुआत करते हैं त्रिफला से। दोस्तों, त्रिफला एक पावरफुल आयुर्वेदिक रेमेडी है जो कि आंवला, हरड़ और बहेड़ा से मिलाकर बनती है। त्रिफला हमारी आंतों के अंदर पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट्स को स्टिमुलेट करता है, जिससे आंतों में जमा जो गंदगी होती है शरीर से वो बाहर आसानी से निकलने लगती है। अगर आपको पता नहीं है तो बताता चलूं कि पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट्स आंतों की वो मूवमेंट्स होती हैं जो कि वेस्ट मटेरियल को आगे बढ़ाने का, धक्का देने का काम करती हैं, जिससे वो शरीर से बाहर निकल सके। इनफैक्ट 2012 में त्रिफला पर की गई एक रिसर्च स्टडी में इस बात को कंफर्म किया गया है कि त्रिफला एक बहुत ही बेहतरीन लैक्सेटिव है और पूरी तरह से सेफ है। त्रिफला को अगर आप लेना चाहते हैं तो इसका आधा से एक टीस्पून आप रात को सोते समय थोड़े से गुनगुने पानी के साथ ले सकते हैं। अगले दिन सुबह आपका पेट एकदम साफ हो जाएगा। नेक्स्ट है सिलियम यानी कि इसबगोल की भूसी। दोस्तों, सिलियम बेसिकली प्लांटेगो ओवेटा नाम के एक प्लांट के सीड्स की भूसी होती है, जो कि सॉल्यूबल और इनसॉल्यूबल दोनों ही तरह के फाइबर्स में बहुत भरपूर होती है। ये अगर आप कभी इसबगोल की भूसी को लें और थोड़ा सा पानी में उसको भिगो दें तो आप देखेंगे कि ये पानी कुछ देर के बाद एक जेल जैसी शक्ल में कन्वर्ट हो जाता है। ये एक ऐसा सब्सटेंस होता है जो कि इसके इन सॉल्यूबल फाइबर्स की वजह से बनता है। जब हम इसबगोल की भूसी को खाते हैं तो हमारे पेट में भी ये इसी तरह से पानी को एब्जॉर्ब करती है और जेल जैसी चीज़ बना लेती है, जिससे आंतों के अंदर चिकनाहट आती है और जमी हुई चिपकी हुई जो गंदगी होती है बॉडी में, आंतों में, वो बाहर निकलने में आसानी होती है। सिलियम हस्क को यूज़ करने के लिए आपको क्या करना है, आपको एक टेबल स्पून इसको लेना है और एक ग्लास गुनगुने पानी में या गुनगुने दूध में मिला के इसको रात को सोते समय आपको पीना है। इसबगोल लेने के साथ आपको बस दो चीज़ों का खास ध्यान रखना होता है। पहला तो ये कि आप इसे खाने के बाद पानी ज़्यादा क्वांटिटी में पीते रहें ताकि आपके पेट के अंदर ये अच्छी तरीके से फूल सके, जो जेल है वो अच्छे से बन सके और चिकनाहट पैदा कर सके। और दूसरी बात ये कि पानी में या दूध में मिलाने के बाद जब आप इसे लेते हैं तो इसको जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी पी लें ताकि ये वहाँ पर फूल के जेल जैसी चीज़ ना बन जाए। अगर ये जेल जैसा बन जाएगा तो आपको खाने में थोड़ा इसको दिक्कत आएगी, क्योंकि वो काफ़ी थिक सा होता है और खाने में कई बार लोगों को उल्टी जैसी महसूस होती है, कुछ फीलिंग आती है। तो जितनी जल्दी आप इसको खा लेंगे उतना ही ये लिक्विड ही रहेगा और आपके पेट में जाके फिर फूलेगा और आपको आराम देगा। ड्राइड फिग्स यानी अंजीर भी आंतों की सफाई के लिए एक बेहतरीन चीज़ है। अंजीर लैक्सेटिव होती है, इसमें फाइबर होता है और ये बावल मूवमेंट्स को बढ़ा देती है, स्टिमुलेट कर देती है, जिससे पेट आपका आसानी से साफ़ हो जाता है।
वैसे तो ड्राइड अंजीर को आप ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन आयुर्वेद रिकमेंड करता है कि आप दो से तीन अंजीर के पीस लेकर इन्हें पहले रात को पानी में भिगो दें और उसके बाद फिर सुबह में इन्हें चबा चबा कर आप खा लें, या फिर सुबह में इनको लेके आप दूध में उबाल लें और फिर उस दूध को पी लें, साथ में जो अंजीर बचेगी उबली हुई उसको खा लें। दोस्तों, अंजीर पेट साफ करने के साथ साथ बॉडी में ताकत को भी बढ़ाती है, तो अगर आपको बॉडी में कमज़ोरी भी है तो ऐसे में अंजीर आपके लिए एक ज़्यादा बेहतर ऑप्शन बन जाता है। वैसे अंजीर की तासीर गर्म होती है, लेकिन अगर पानी में भिगो के आप इसको खाएंगे तो इसकी जो गर्मी होती है वो ठंडी हो जाती है और आप इसको गर्मी के मौसम में भी आराम से खा सकते हैं। तो दोस्तों, ये हैं वो तीन आयुर्वेदिक रेमेडीज़ जो आप अपने आंतों की सफाई के लिए और कब्ज़ को दूर करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। ये तीनों ही रेमेडीज़ पूरी तरह से सेफ़ हैं और नॉन हैबिट फॉर्मिंग हैं, इसलिए इन्हें आप चाहें जितने समय तक बिना किसी डर के, बिना किसी साइड इफ़ेक्ट्स के खा सकते हैं। लेकिन याद रखें कि अगर इन रेमेडीज़ से आपको फ़ायदा नहीं मिल रहा है, आपको फिर भी पेट सही से साफ़ नहीं हो पा रहा है, तो अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्ट करना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इससे आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और इस वीडियो को सभी के साथ शेयर भी कीजिए। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम आईडी इस समय आपकी स्क्रीन के ऊपर शो हो रहा है। चलिए, इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं, इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा आपसे एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए, ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.